Hi everyone, welcome back to my channel Biosteady. Guys कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग सब अच्छे हैं। आज हम करने वाले हैं गाइस life process के previous year question, chapter number six के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो को पूरा देखें। अगर आप लोगों को कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो कमेंट बॉक्स में आप लिखें, जितना हो सके जल्दी मैं आप लोगों का उस चीज़ का सोल्यूशन दूंगी, राइट। इससे पहले हम लोगों ने किया है एनसीईआरटी के क्वेश्चंस और इसके बाद में हम लोग करेंगे आवर एनवायरनमेंट के एनसीईआरटी क्वेश्चंस प्लस में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। गाइज मैंने वीडियोस में इतने अच्छे से समझाया हुआ है, अगर आप लोगों को पूरा चैप्टर की explanation भी नहीं आती है तो भी आप लोगों को ये क्वेश्चंस बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगे और आप लोग इसको अच्छे से अटेम्प्ट कर पाएंगे एग्जाम्स के अंदर, राइट। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। First question is define photosynthesis. ये वो क्वेश्चंस हैं जो एनसीईआरटी के अलावा पूछे जाते हैं और प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, ठीक है। तो ध्यान से समझना है वीडियो को। फोटोसिंथेसिस को डिफाइन करना है। तो देखिए ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर ग्रीन प्लांट्स, ग्रीन प्लांट्स अपना खाना बनाते हैं। खाने को बोलते हैं ग्लूकोज, ठीक है। जो प्लांट्स अपना खाना तैयार करते हैं उसको ग्लूकोज बोलते हैं। किससे तैयार करते हैं? CO2 से, वाटर से, सनलाइट से और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में। तो आप लोगों से अगर रॉ मटेरियल पूछा जाएगा कि ग्लूकोज बनाने के लिए क्या रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है, तो वो होगा CO2, water, chlorophyll and sunlight, right. Question को कैसे भी मॉडिफाई करें आपको अच्छे से आंसर आना चाहिए, ठीक है। तो ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर ग्रीन प्लांट्स अपना खाना बनाते हैं, खाने को बोला जाता है glucose. Make their own food like glucose from CO2, water and by using sunlight in the presence of chlorophyll. ये दो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, सनलाइट एंड क्लोरोफिल। देखिए क्लोरोफिल पिगमेंट है और सनलाइट सूरज दादा, सूरज दादा की एब्सेंस में भी खाना नहीं बन सकता, तो फोटोसिंथेसिस भी नहीं होगा। आप लोगों से अगर इक्वेशन पूछ ली जाए इसकी रिएक्शन की, तो आप लोग बिना टेंशन लिए लिख देंगे। क्या लिखेंगे? Six molecules of carbon dioxide plus में twelve molecules of water in the presence of chlorophyll and sunlight, क्योंकि ये तो दो इंपॉर्टेंट क्राइटेरियाज हैं, राइट। क्या मिलेगा हमें? मिलेगा ग्लूकोज। ग्लूकोज है इसका खाना। ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six plus में six molecules of oxygen and six molecules of water, right. First question सबको समझ में आया गाइज? अगर आप लोगों को अच्छा लगता है ये वीडियोस को देख के आप लोगों को सब समझ में आता है तो आप लोग इसको प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें वीडियो को। Second question is name the process. Process का नाम बताना है by which the plants get rid of excess water.
एक्सेस वाटर को निकाल देते हैं। Name the pores through which they which this process takes place. क्या ऐसा इस प्रोसेस का नाम है, क्या पोर्स हैं, उस पोर्स के नाम बताने हैं, ठीक है, उन पोर्स के नाम बताने हैं और उस प्रोसेस का भी नाम बताना है। तो देखिए प्रोसेस का नाम है ट्रांसपिरेशन। जिसने भी चैप्टर नहीं पढ़ा हुआ है वापस से ये क्वेश्चन समझो, वो प्रोसेस बताना है जिसमें जो प्लांट्स है ना एक्सेस वाटर निकाल देते हैं और निकालते किस, अब देखो ये लीफ है, थोड़ा सा डिटेल से समझो, लीफ है, लीफ पे छोटे छोटे पोर्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, इन पोर्स के थ्रू ये है पोर्स, इन पोर्स के थ्रू जो एक्सेस वाटर होता है ना वो निकलता है, ठीक है, ये क्वेश्चन है। तो ये बताना है कि ये प्रोसेस क्या है और जो पोर्स हैं जिनके थ्रू पानी निकल रहा है, एक्सेस वाटर निकल रहा है, उनका नाम क्या है। तो देखिए ट्रांसपीरेशन प्रोसेस है, ट्रांसपीरेशन प्रोसेस है। ट्रांसपीरेशन प्रोसेस में क्या होता है, plants get rid of excess water, get rid of excess water, नाम है ट्रांसपीरेशन। पूछा जा सकता है question what is transpiration, right. Stomatal pores, pores का नाम क्या है, stomatal pores are the pores through which transpiration takes place, ठीक है। ट्रांसपिरेशन कहाँ से होता है, स्टोमेटल पोर्स के थ्रू। ये था आपका सेकंड क्वेश्चन। अब थर्ड क्वेश्चन है जो कि इंपॉर्टेंट है, वैसे तो सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बट ये क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से समझना। Explain the process of nutrition in amoeba. Amoeba में न्यूट्रिशन का क्या प्रोसेस होता है ये आप लोगों को एक्सप्लेन करना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अमीबा क्या है, यूनिसेल्युलर प्रोटोजोन है जिसका न्यूट्रिशन मोड क्या होगा, होलोजोइक न्यूट्रिशन, ठीक है, होलोजोइक न्यूट्रिशन। अब ये एक डायग्राम दिया गया है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या है, ये अमीबा है, ये क्या है, अमीबा है, राइट। अमीबा क्या होता है, यूनिसेल्युलर प्रोटोजोन्स होते हैं। अब इसके अंदर ना चार स्टेजेस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इंजेशन, इंजेशन का मतलब क्या होता है, खाना जो है ना इनगल्फ करना, ठीक है। चार वर्ड्स इसमें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। चार वर्ड क्या होंगे, ingestion, digestion, absorption, assimilation and egestion. वापस से समझो क्या है, फर्स्ट नंबर पे होगा इंजेशन। इंजेशन का मतलब क्या होता है, इंगल्फ करना। तो अमीबा अपने खाने को इंगल्फ करता है। इंगल्फ किसके थ्रू करता है, सूडोपोडिया के थ्रू। देखो चीज़ें थोड़ी सी डिफिकल्ट हैं मैं जानती हूँ, बट जो वर्ड्स आप लोगों को ध्यान में रखने हैं ना वो मैं आप लोगों को बताती हुई चल रही हूँ। जैसे कि यहाँ पे इंजेशन वर्ड आप लोगों को ध्यान रखना है, फर्स्ट स्टेप में ही ये चीज़ लिखनी है कि इंजेशन, इंजेशन का मतलब क्या होता है, इंगल्फ द फूड पार्टिकल। किसके थ्रू इंगल्फ करेगा, स्यूडोपोडिया के थ्रू। अब हम खाना खाते हैं तो हम अपना हाथ का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, हाथ से खाना खाते हैं, लेकिन अमीबा क्या करता है, स्यूडोपोडिया की हेल्प से फूड पार्टिकल को कवर कर लेता है, ठीक है। तो इंगल्फ किसकी हेल्प से किया, स्यूडोपोडिया। ये फर्स्ट क्लियर हो गया।
आप इसको अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं, ठीक है। सेकेंड पार्ट में क्या होगा, जो खाना है ना उसके बाहर में वैक्यूल बन जाएगा। जैसे ये फूड पार्टिकल है इसके बाहर में वैक्यूल बन जाएगा, ठीक है। दूसरा जो स्टेप है वो है डाइजेशन। अब इंजेशन कर लिया, इंगल्फ कर लिया, तो दूसरा स्टेप क्या हो जाएगा, डाइजेशन। आप खाना खाते हो तो आपने इंगल्फ कर लिया तो बॉडी में क्या स्टार्ट हो जाएगा, डाइजेशन होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि जो माउथ में सलाइवा प्रेजेंट होता है उसमें कार्बोहाइड्रेट्स का डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है, तो second step is the digestion, right. <clears throat> उसके बाद में थर्ड स्टेप होगा एब्जॉर्प्शन एंड एसिमिलेशन। अब जो खाना आप लोगों ने खाया है उसमें एब्जॉर्प्शन होना भी बहुत ज़रूरी है, तो एब्जॉर्प्शन एसिमिलेशन थर्ड नंबर पे याद रखेंगे आप लोग। फोर्थ पे है इजेशन। जो वेस्ट मटेरियल है उसको बाहर निकालना है। वेस्ट मटेरियल बॉडी से बाहर निकलता है एक्सक्रीटरी सिस्टम के थ्रू, ह्यूमंस में प्रेजेंट होता है, ठीक है। आप लोगों में, हम लोगों में, सब में ह्यूमन बीइंग में एक्सक्रीटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है जिसमें वेस्ट मटेरियल को एक्सक्रीट आउट किया जाता है, राइट। तो इजेशन का मतलब हो जाएगा वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालना, राइट। अब इसकी थोड़ी सी explanation समझो क्या है। फर्स्ट नंबर पे इंजेशन था, अमीबा इंगल्फ करता है फूड को by the process called phagocytosis. Phagocytosis का मतलब क्या होता है, फूड पार्टिकल्स को इंगल्फ करना, जो सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं उनको इंगल्फ करना। और किसके थ्रू इंगल्फ करता है, सूडोपोडिया के through, right. Finger like extensions होते हैं, जैसे आपके हाथ में उंगलियां हैं ना, वैसे ही अमीबा में सूडोपोडिया होते हैं, फिंगर लाइक एक्सटेंशंस, जिसकी हेल्प से ये इंगल्फ कर सकता है। फर्स्ट पूरा क्लियर हुआ सबको। सेकंड में हो जाएगा, उससे पहले एक लाइन है, engulf food is enclosed inside the food vacuole. Food vacuole के जो अंदर खाना है ये एनक्लोज हो जाएगा, ठीक है। सेकंड में है डाइजेशन। डाइजेशन के लिए क्या ज़रूरी होते हैं, एंजाइम्स, बहुत इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी वाली वीडियो में भी मैंने बताया था एंजाइम का क्या फंक्शन होता है। कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल को, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है ये पूरा कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, इसको सिंपल मॉलिक्यूल में ब्रेक डाउन करने का काम कौन करता है, एंजाइम्स, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जहां पे भी डाइजेशन वर्ड है वहां पे एंजाइम जरूर होगा, राइट। वहां पे एंजाइम्स जरूर होंगे क्योंकि बिना एंजाइम्स के डाइजेशन नहीं हो पाएगा, राइट। थर्ड नंबर पे है एब्जॉर्प्शन एंड एसिमिलेशन। ये समझो क्या है, simpler substances diffuses into the cytoplasm. जो साइटोप्लाज्म होता है अमीबा का, उसके अंदर डिफ्यूज होने लग जाते हैं सिंपल सब्सटेंस। कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स थे उनसे सिंपल बने, अब सिंपल वाले डिफ्यूज हो जाएंगे। इस डिफ्यूजन के प्रोसेस को ही एब्जॉर्प्शन बोला जाएगा, ठीक है। Use for the cellular activity, क्योंकि अब सेल को एक्टिविटी करनी है तो उसके लिए एनर्जी की भी ज़रूरत पड़ेगी, एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी तो मतलब एब्जॉर्प्शन और एसिमिलेशन करवाना पड़ेगा, right. Fourth number and last is the egestion. Egestion मतलब eject out remaining undigested material, जिसको रेजिडुअल बोला जाता है। रेजिडुअल किसको बोलते हैं, बचा कुचा, ठीक है। Moves to the cell surface and thrown out. Body से ये बाहर की तरफ में इसको इजेक्ट आउट कर दिया जाता है, इसको बोलते हैं इजेशन। तो इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से समझो, राइट। फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है guys, draw the diagram of alimentary canal, label the following parts, mouth, oesophagus, stomach, intestine. ये आपको लेबल करने हैं, तो आप लोग इसको ड्रॉ करके देख लें, ठीक है। इसमें सारी चीज़ें ये डायग्राम में मैंने इसलिए ये डायग्राम लिया है ताकि आप लोगों को चीज़ें ये याद रहें। एक दो बार इसको आप अपने हाथ से ड्रॉ करेंगे तो आपको अच्छे से इसकी प्रैक्टिस हो जाएगी, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। माउथ से स्टार्ट होता है, माउथ, टीथ, टंग, एपिग्लॉटिस, ये क्या है, इसोफेगस है, ठीक है। यहाँ पे ये लीवर है, ये स्टमक पार्ट है, स्टमक, राइट। स्टमक पार्ट के नीचे क्या हो जाएगा, ये है gall bladder, pancreas, small intestine, large intestine, rectum and anus. ये तो देखो आप ही को ड्रॉ करके देखना पड़ेगा, ठीक है। तो आप लोग इसको ड्रॉ करिए क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बन सकता है फाइव मार्क्स में, राइट। फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, name the associated glands with the digestive system. Important है इन ह्यूमन। जो ग्लैंड्स एसोसिएटेड होती हैं डाइजेस्टिव सिस्टम में, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम है, ठीक है, उसके अंदर क्या क्या ग्लैंड्स प्रेजेंट हैं और उनका क्या काम होता है, उनकी सिक्रीशंस का नाम लिखना है। तो देखिए ग्लैंड टाइप, फर्स्ट पे है सेलिवरी ग्लैंड। सेलिवरी ग्लैंड के सिक्रेशन को क्या बोलते हैं, सेलाइवा। सेलाइवा में क्या होता है, H two O plus mucus plus में एंजाइम। एंजाइम कौन सा होगा, एमाइलेज, जो कि कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन में हेल्पफुल होगा, कार्ब्स, राइट। सेकंड नंबर पे है गैस्ट्रिक ग्लैंड। गाइस ये क्वेश्चन एमसीक्यूज में के लिए भी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान से समझें। गैस्ट्रिक ग्लैंड है, गैस्ट्रिक जूस सिक्रीट करेंगे। गैस्ट्रिक जूस में क्या होता है, म्यूकस होता है, एचसीएल होता है, enzyme and the pepsin. Pepsin क्या करता है, प्रोटीन को डाइजेस्ट कराता है, प्रोटीन को डाइजेस्ट कराने का काम कराता है। एमसीक्यू है, पेप्सिन क्या कराता है, प्रोटीन को डाइजेस्ट कराने के लिए हेल्पफुल होता है। और प्रोटीन किस वजह से एक्टिवेट हो जाएगा, प्रोटीन जो है, ये पेप्सिन जो है ना इनएक्टिव फॉर्म में प्रेजेंट होता है, ठीक है, पेप्सिनोजन में, उसको एक्टिव करने के लिए एचसीएल की जरूरत पड़ती है, तो एचसीएल की हेल्प से ये एक्टिव हो जाएगा और फिर ये प्रोटीन का डाइजेशन स्टार्ट कर देगा। कल मैंने बताया था एचसीएल का क्या मेन रोल होता है, ठीक है, कल ये चीज़ मैंने डिस्कस की थी। जो आपकी बॉडी में, मतलब जो आपके फूड में अनवांटेड माइक्रोब्स हैं उनको ये ख़त्म कर देगा, प्लस में एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करेगा ताकि पेप्सिन एक्टिव फॉर्म में आ सके और प्रोटीन को डाइजेस्ट कर सके, राइट। एंजाइम का आप लोगों को पता है क्या करता है, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल को सिंपल में ब्रेक करने का काम करता है। तो ये था गैस्ट्रिक ग्लैंड का। अब है थर्ड नंबर पे लीवर, बहुत इंपॉर्टेंट है इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट में, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट, ठीक है, इंपॉर्टेंट है लीवर। लीवर क्या करेगा? सिक्रीट करेगा बाइल जूस को। बाइल जूस के अंदर होते हैं बाइल सॉल्ट्स प्लस में बाइल पिगमेंट, जो कि एमल्सीफाई करते हैं फैट ग्लोब्यूल्स को। क्या मतलब है इस बात का? बड़े-बड़े ग्लोब्यूल्स हैं, इनको क्या करेगा? छोटे-छोटे इमल्सीफाई कर देगा इसको, ठीक है, एक टाइप से ब्रेक कर देगा, राइट। <clears throat> इसके बाद में है पेंक्रियास। पेंक्रियास क्या करेगा? पेंक्रियाटिक जूस का, को सिक्रीट करेगा प्लस में enzyme trypsin, lipase and amylase. ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इन एंजाइम्स को ये सिक्रीट कराएगा, पेंक्रियाटिक जूस में प्रेजेंट होते हैं, राइट, ठीक है। अब है इंटेस्टाइनल ग्लैंड्स। इंटेस्टाइनल जूस को सिक्रीट कराएँगे, उसके अंदर होता है सुक्रेज, लैक्टेज, माल्टेज। ये क्या है? माल्टोज को डाइजेस्ट कराता है, सुक्रोज को डाइजेस्ट कराता है, लैक्टिक लैक्टोज को डाइजेस्ट कराता है। तो ये था अब एसोसिएटेड ग्लैंड्स जो कि डाइजेस्टिव सिस्टम के साथ में एसोसिएट होती हैं और उनके सिक्रेशंस। अब है सिक्स नंबर पे respiration is an exothermic reaction. Exothermic process है ये। इस स्टेटमेंट को जस्टिफाई करना है। नेम, गिव द नेम, क्या नेम देने हैं? Intermediate and the end product of the glucose breakdown in aerobic respiration. अच्छा, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फाइव मार्क्स में और है, एनसीईआरटी का मैंने पीछे करवाया था, ग्लूकोज का कंप्लीट ऑक्सीडेशन। <clears throat> यहाँ पे रिकैप कर लो, ग्लूकोज का कंप्लीट ऑक्सीडेशन, तीन पाथवे चलते हैं, एरोबिक रेस्पिरेशन, एनारोबिक रेस्पिरेशन और लैक ऑफ ऑक्सीजन। ये पाँच नंबर में पूछा जा सकता है, इसको थोड़ा सा आप लोग एनसीईआरटी वाली वीडियो में से अच्छे से समझ लें, ठीक है। तीन पाथवे क्या थे? Absence of oxygen, presence of oxygen और लैक ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। ये तीनों की चीजें बताई थी कल मैंने। अब इसके अंदर आप लोगों को इंटरमीडिएट और एंड प्रोडक्ट्स बताने हैं ग्लूकोज ब्रेकडाउन के इन एरोबिक रेस्पिरेशन। तो देखिए क्या है, during cellular respiration glucose is broken down in a stepwise manner to, to release the stored energy. भाई ग्लूकोज जो है ना वो ब्रेकडाउन होता है, स्टेप वाइज मैनर चलता है ताकि एनर्जी जो है ना स्टोर्ड एनर्जी उसको रिलीज कर सके। दो चीजें हैं यहाँ पे, क्या है? फर्स्ट यूजेबल एनर्जी फॉर्म। पहली बात, जब ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होने के प्रोसेस को ही रेस्पिरेशन बोल देते हैं। तो आप लोगों से पूछा जाए अगर व्हाट इज रेस्पिरेशन, तो आप लोग लिख देंगे ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होना और एनर्जी का प्रोडक्शन होना, ठीक है। वो एनर्जी किस फॉर्म में होती है? एटीपी की फॉर्म में होती है, एडिनो ट्राइफॉस्फेट की फॉर्म में ये होती है, राइट। दूसरा है रिलीज हीट। हीट रिलीज कर रहे हैं मतलब एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। अगर आप लोगों ने पहले पढ़ा हो ये केमिस्ट्री में कि एक्सोथर्मिक प्रोसेस क्या होता है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस वो प्रोसेस होते हैं जिसके अंदर हीट रिलीज होती है। तो हीट रिलीज हुई है, यही तो स्टेटमेंट जस्टिफाई करनी है ना हमें। क्यों हुई हीट रिलीज? क्योंकि ग्लूकोज का यहाँ पे ब्रेकडाउन हुआ है और यहाँ पे एनर्जी बनी है, एनर्जी बनी है और दूसरा यहाँ पे हीट निकली है, राइट। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन था कि नाम बताने हैं इंटरमीडिएट प्रोडक्ट के। तो इंटरमीडिएट प्रोडक्ट क्या है? पायरुविक एसिड प्लस में two ATP. ATP is the energy, right. Pyruvic acid ग्लूकोज ब्रेकडाउन होता है तो क्या बनता है, पायरुविक एसिड बनता है, प्लस में टू एटीपी। एंड प्रोडक्ट में क्या मिलेगा, CO two plus H two O plus thirty six ATP. Important है ये। अब एरोबिक रेस्पिरेशन का अगर आप लोगों से पूछा जाए ना तो देखिए टीचर कैसे घुमाएगा। मैं यहाँ पे लिखती हूँ एरोबिक रेस्पिरेशन, ठीक है। अगर टीचर को पूछना होगा एमसीक्यू में तो वो पूछेगा कितने एटीपी बनते हैं यहाँ पे, तो आप लोग कितने लिखेंगे, थर्टी सिक्स, राइट, थर्टी सिक्स लिखेंगे। प्लस में दो एटीपी यहाँ से है तो कितने हो गए टोटल, थर्टी एट हो गए। ध्यान रखने गाइज आप लोगों को ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है ये, राइट। तो ये दोनों चीज़ें आप लोग लिख सकते हैं ना, एंड प्रोडक्ट और इंटरमीडिएट प्रोडक्ट में कोई कंफ्यूजन वाली बात तो नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ देखिए क्या है, give the pathway of the air flow through respiratory tract. Respiratory tract के थ्रू कैसे एयर का फ्लो होता है ये बताना है। तो नॉस्ट्रिल्स सबसे पहले क्या आ जाएगा, नॉस्ट्रिल्स, नॉस्ट्रिल्स, ठीक है। उसके बाद में नेजल चैम्बर्स, जो अंदर चैम्बर बने हुए हैं अपने नाक के। उसके बाद में है फेरिंग्स, फेरिंग्स, राइट। उसके बाद में है लैरिंग्स, लैरिंग्स। उसके बाद में है ट्रैकिया, ट्रैकिया हो जाएगा उसके बाद में, ठीक है। उसके बाद में हो जाएगा ब्रोंकाई, ब्रोंकाई को ब्रोंकस भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद में हो जाएगा bronchi, bronchus, bronchioles and the alveoli, right. Bronchus को ब्रोंकाई भी बोला जाता है, तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, इसको ब्रोंकस भी बोल देते हैं, राइट। उसके बाद में ब्रोंकियोल्स, ये देखो इसकी सेकेंडरी स्टेज है ब्रोंकियोल्स। अब ब्रोंकियोल्स के अंदर क्या होता है, ये देखो, ये है balloon like structure, balloon like structure, ठीक है, बैलून लाइक स्ट्रक्चर। और यहाँ पे क्या होता है, ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क क्यों कर रखा है, यहाँ पे गैसियस एक्सचेंज की साइट है ये, ये क्या है, साइट ऑफ गैसियस एक्सचेंज। तो एमसीक्यू पूछा जाए कि साइट ऑफ गैसियस एक्सचेंज क्या होगा, वो हो जाएगा एल्वियोलाई, बैलून लाइक स्ट्रक्चर होता है ये, ठीक है। वापस से रिपीट करती हूँ, nostrils, nasal chamber, pharynx, larynx, trachea, bronchi, bronchioles, alveoli, ठीक है। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है, पूछ सकते हैं आप लोगों से। एट्थ नंबर का क्वेश्चन है नेम एन एक्सपेरिमेंट, नाम बताना है एक्सपेरिमेंट का, to prove the sunlight is necessary for the photosynthesis. आपकी बुक में एक एक्सपेरिमेंट दिया गया है, उसमें ये चीज़ बताई गई है कि भाई सनलाइट जो है ना फोटोसिंथेसिस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वैसे चार क्राइटेरिया हैं, हमने पढ़े हैं पीछे, सी ओ टू इसमें से एक है, दूसरा है वाटर, तीसरा है सनलाइट एंड चौथा है यहाँ पे क्लोरोफिल। जिसने भी मेरी वीडियोस को देखा है ना गाइस, उनको ये चीज़ें बिल्कुल टिप्स पे याद हो चुकी होंगी अब तक, क्योंकि चीज़ों को बार-बार जब भी कोई क्वेश्चन होता है तो उन चीज़ों को बार-बार मैं रिपीट करती हूँ ताकि आप लोगों को ध्यान में रहे। तो ये है रॉ मटेरियल फोटोसिंथेसिस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, ठीक है। यहाँ पे है गेनोंग्स एक्सपेरिमेंट, तो उसमें क्या है प्रोसीजर देखते हैं क्या है। सबसे पहले है एक पोटेड प्लांट को लेना है, ठीक है, एक पॉटेड प्लांट को लेना है और इस प्लांट को क्या करना है ना, हमें कोई डार्क रूम में रख देना है। ये कोई रूम है, यहाँ पे हम लोगों ने लाइट को क्या है ऑन नहीं किया है, ऑफ ही है, ठीक है। यहाँ पे लाइट हमारी ऑफ है, डार्क रूम में रख दिया 24 घंटे के लिए, ताकि जो स्टार्च है वो पूरा यूज हो जाए, राइट, स्टार्च पूरा यूज हो जाए। अब सेकंड क्या है, पोर्शन लेना है लीफ को और उसको कवर करना है गैनोंग स्क्रीन से। यहाँ पे ये कोई लीफ है, उसको हमने क्या कर दिया, यहाँ पे गैनोंग्स की स्क्रीन से इसको कवर कर दिया, ठीक है, इस लीफ को हमने कवर कर दिया, राइट। थर्ड नंबर का पॉइंट है इसमें, the plant is placed in sunlight for 4 to 6 hours. अब इसी पौधे को उठा के हमने बाहर रख दिया, बाहर रख दिया तो ये क्या सनलाइट में रख दिया हम लोगों ने, ठीक है, लेकिन लीफ इसकी तभी भी कवर है, राइट। फोर्थ नंबर का स्टेप होगा strips are removed and leaf is boiled in H two plus में अल्कोहल। इसमें हम लोगों को बॉईल करना है इसके बाद में, ठीक है, लीफ को हम लोग रिमूव कर देंगे। अब उसके बाद में उसको वॉश कर लेंगे और ट्रीट करेंगे आयोडीन के साथ में। तो हम लोगों को जो ऑब्जर्वेशन देखने को मिलेगी वो ये देखने को मिलेगी, इंपॉर्टेंट है, लीफ विद द स्ट्रिप्स। भाई जहां पे ये स्ट्रिप लगी हुई है ना, पेन का कलर चेंज करके बताती हूँ, जहां पे ये पूरी स्ट्रिप लगी हुई है ना गाइस, ये तो येलो हो जाएगी, ठीक है, ये पूरी येलो हो जाएगी जब हम इसको आयोडीन से वॉश करेंगे। लेकिन जो बाकी की बची हुई है, जो बाकी की बची हुई, जो कवर नहीं किया था, वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी ब्लूइश ब्लैक, ये पूरा, ठीक है, ब्लूइश ब्लैक, ये हो जाएगी ब्लूइश ब्लैक। तो ब्लूइश ब्लैक वाली क्या करेगी, ये इंडिकेट करेगी कि भाई यहाँ पे अभी भी स्टार्च है जो कवर नहीं था पोर्शन, लेकिन जो कवर्ड वाला पोर्शन था उसने पूरा स्टार्च को कंज्यूम कर लिया है, वहां पे स्टार्च नहीं है, उसकी वजह से वो पीली पड़ गई वहां से, राइट। लेकिन जो पोर्शन कवर नहीं था वहां पे अभी भी स्टार्च की प्रेजेंस थी। अब ये चीज़ क्या, क्या शो कर रही है, जहां पे स्टार्च की प्रेजेंस होगी मतलब यहाँ पे फोटोसिंथेसिस हुआ है। तो ध्यान दिया, फोटोसिंथेसिस के लिए सनलाइट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, राइट, सनलाइट बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया गाइस। नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन है, give the main components of the blood, what is and what is lymph. ये सेकंड पार्ट है इसका, मेन कंपोनेंट्स बताने हैं ब्लड के। तो देखिए ब्लड के अंदर ना दो चीजें होती हैं, ब्लड के अंदर दो चीजें होती हैं, एक तो इसका खुद का कंपोनेंट होता है और दूसरा क्या है, इसमें प्लाज्मा होता है। दूसरा इसमें क्या है, ब्लड प्लाज्मा। ब्लड के अंदर आरबीसीज होती हैं, डब्ल्यूबीसीज होती हैं और प्लेटलेट्स होती हैं। वापस से रिपीट करती हूँ, क्वेश्चन पूछा जाएगा main components of the blood, तो you have to write RBC, WBC and platelets, ठीक है। आरबीसी का क्या काम होता है, ये ऑक्सीजन को कैरी करती है लंग्स टू टिश्यू और कार्बन डाइऑक्साइड को कैरी करती है टिश्यू टू लंग्स। यहाँ पे लंग्स हैं, यहाँ पे है टिश्यूज, ठीक है, तो आरबीसीज क्या करेंगी, आरबीसीज क्या करेंगी, यहाँ से O2 लेके आएँगी लंग्स को और ये सारे टिश्यूज को पहुँचा देगी, राइट। अब क्या करेंगी, CO2 है, CO2 को टिश्यू से लेके आएगी और लंग्स को पहुँचा देगी ताकि ये प्योरीफाई कर सके। इंपॉर्टेंट काम हो गया, काम हो गया ना इसका, ये आरबीसीज का। सेकंड नंबर पे है WBCs, white blood cells. RBC stand for red blood cells, WBC stand for white blood cells, right. ये क्या करती है, इंगल्फ द एंटीजन। अब आपकी बॉडी में कोई भी एंटीजन आया, आप बीमार पड़ गए, ठीक है, तो डब्ल्यूबीसीज क्या करेंगी, फटाफट एंटीबॉडीज को बनाएँगी ताकि वो एंटीजन्स को खत्म कर सके, राइट। एंटीजन एंटीबॉडी दो नाम अलग-अलग से हैं। ये आपकी बॉडी है, ठीक है, ये आपकी बॉडी है। अब क्या हुआ, यहाँ से कोई भी एंटीजन आया, खांसी जुकाम कुछ भी एंटीजन आया, ठीक है, तो आपकी बॉडी में एंटीबॉडीज बनेंगी। एंटीबॉडीज क्यों बनती है, ताकि वो एंटीजन्स को मार सके और अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट कर सके, राइट। ये था डब्ल्यूबीसीज का काम। अब है प्लेटलेट्स का। ये क्या कराता है, ब्लड क्लॉटिंग में बहुत हेल्पफुल होता है। प्लेटलेट्स का एमसीक्यू भी पूछ सकते हैं, आरबीसीज का भी पूछ सकते हैं। ब्लड क्लॉटिंग, जब आपकी कोई चोट लग जाती है, उंगली कट जाती है, तो आपका खून एकदम से होता है ना कि ये तो नहीं है कि लगातार बहता जा रहा है 10-15 मिनट तक, ऐसा नहीं होता। ब्लड में क्लोटिंग्स बन जाती हैं, ब्लड जो है वहाँ पे स्टॉप हो जाता है बहना, तो किस वजह से होता है, वहाँ पे प्लेटलेट्स प्रेजेंट होती हैं। तो ये कुछ इस टाइप के आप लोगों को दिख रही है प्लेटलेट्स, ये हैं आरबीसीज और ये हैं व्हाइट ब्लड सेल्स, ठीक है। अब प्लाज्मा में क्या होगा, वेस्ट होंगे, न्यूट्रिएंट्स होंगे, O two C O two होगा और वाटर होगा। ये होगा ब्लड प्लाज्मा के अंदर। ये था नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन। टेंथ नंबर का क्वेश्चन समझें, define the term osmoregulation. Osmoregulation क्या होता है, एक्सक्रीशन वाले टॉपिक से है ये, right. What is the normal component of urine. अब ऑस्मोरेगुलेशन की डेफिनेशन आप लोगों से पूछी जाएगी तो आपको लिखना है maintenance of the optimal, optimum level of water and salts in our body. आपकी बॉडी में वाटर और वाटर एंड सोल्ट्स का ऑप्टिमम लेवल का मेंटेनेंस रखना कौन करता है, ऑस्मोरेगुलेशन। ये एक ऐसा प्रोसेस होता है, it is a process in which the maintenance of optimum level of water and salts in the body takes place, right. अब दूसरा पार्ट है यहाँ पे कंपोनेंट्स ऑफ यूरिन क्या है, तो देखिए वाटर होता है 95%, 95% वाटर हो जाएगा, एक्सेस सॉल्ट होगा ओनली 2.5%, यूरिया होगा ओनली 2.5% और यूरिक एसिड ट्रेस अमाउंट में होते हैं, बिल्कुल ट्रेस अमाउंट में होते हैं ये, ठीक है। इसके बाद में है इलेवेंथ नंबर का question, draw the label diagram of human excretory system. Guys जितने भी मैंने यहाँ पे 3-4 क्वेश्चंस आप लोगों को डायग्राम्स के बताए ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको आप बना के ज़रूर देखें अपने हाथ से, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं 5 मार्क्स में, 3 मार्क्स में क्वेश्चन ये पूछे जा सकते हैं आप लोगों से। तो देखिए यहाँ पे एक्सक्रीटरी सिस्टम में क्या आ जाएगा, एरोटा, वेना कावा, ये है रेनल वेन्स, ये है यूरेटर की किडनीज हैं आपकी जो फिल्ट्रेशन का काम करती हैं। और यहाँ पे आने के बाद में पूरा क्या हो जाएगा, यहाँ पे ब्लैडर में आपका यूरिन भर जाएगा, उसके बाद में आपको अर्ज लगेगा तो आप लोग पास आउट कर देंगे यूरिन। ये है यूरेथ्रा, राइट। ये है एक्सक्रीटरी सिस्टम। ध्यान से आप लोग इसको बना लेना, किडनीज बनानी है, यूरेटर, यूरेथ्रा, ब्लैडर, ये सारी चीज़ें आप लोगों को इसके अंदर दिखानी है, ठीक है। 12th नंबर का क्वेश्चन देखिए अब, draw a neat diagram of the nephron and label the following. आप लोगों को एक अच्छा सुंदर सा डायग्राम बनाना है नेफ्रॉन का, ठीक है। नेफ्रॉन का मैंने अभी एनसीईआरटी वाली जो वीडियो करवाई थी उसमें इसके बताया था आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या क्या हैं इसमें। नेफ्रॉन का जो फंक्शन है वो आप लोगों से पूछा जाएगा। इसके स्ट्रक्चर में तीन चीजें आती हैं, glomerulus, Bowman's capsule and the renal tubules, ठीक है। Renal tubule, glomerulus and the Bowman's capsule, ये इसके स्ट्रक्चर में है। फंक्शन इसका आप लोगों को बताना है, फिल्ट्रेशन का, यूरिन फॉर्मेशन का, ये फंक्शन आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन करना है, ठीक है, अगर आप लोगों से पूछा जाएगा तो इसके अंदर। तो देखिए यहाँ पे ग्लोमेरुलस है, रीनल आर्टरी है, ये कप शेप का बोमेन्स कैप्सूल कैसा होता है, कप शेप्ड, ठीक है। ये है ग्लोमेरुलस, ये है बोमेन्स कैप्सूल, ग्लोमेरुलस है। उसके बाद में कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स हैं, ये पूरी ट्यूब्यूल्स हैं, ठीक है। उसके बाद में अगर सराउंडिंग आर्टरीज है तो आप लोग इसको ऐसे से करके बना दें, सराउंडिंग आर्टरीज। और ये पूरा कहाँ पे कलेक्ट होता है, ये होता है कलेक्टिंग डक्ट में, जो कि आप लोगों को ये एक अलग से दिख रही है, ठीक है, येलो कलर में ये कलेक्टिंग डक्ट। तो आप लोगों को क्या क्या चीज़ें इसके अंदर बनानी है, ये तीन चीज़ें तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तो आप लोग शो कर ही दे, ठीक है। इस डायग्राम में आप लोगों को बनानी ही बनानी है। सराउंडिंग कैपिलरीज में क्या है, जो कैप्सूल है यहाँ पे क्या है, ग्लोमेरुलस है, ठीक है। उसके बाहर में आप लोग उसको ऐसे ऐसे करके कैपिलरीज भी बना दें, यहाँ पे पूरा आप लोगों को कलेक्टिंग डक्ट भी दिखानी है। तो ये है नेफ्रॉन का डायग्राम। इसके बाद में क्वेश्चन है, ये लास्ट क्वेश्चन है, give the pathway of the blood flow via kidney. Kidney के थ्रू जो ब्लड का फ्लो होता है ना, उसका पाथवे बताना है। सेकंड नंबर पे है give the pathway of urine flow through the excretory system. Excretory system के थ्रू क्या यूरिन का फ्लो होता है उसका पूरा पाथवे आप लोगों को एक्सप्लेन करना है। तो देखिए क्या है यहाँ पे pathway of blood via kidney. Aorta पीछे अभी दिखाया था, उसके बाद में है renal artery, efferent arterioles, glomerulus, ठीक है। उसके बाद में है ईफरेंट, देन ट्यूबुलर कैपिलरीज। पहले एफरेंट वाले आते हैं, कंफ्यूजन नहीं है यहाँ पे कोई भी, पहले एफरेंट वाले आएंगे, एफरेंट एट्रियोल्स, उसके बाद में आएंगे ईफरेंट वाले, ठीक है, ईफरेंट एट्रियोल्स आएंगे, उसके बाद में ट्यूबुलर कैपिलरीज हैं, ठीक है। उसके बाद में है renal vein and then vena cava, ठीक है, वेना कावा में चला जाएगा ये। वापस से समझो, इंपॉर्टेंट है, इसको दो तीन बार लिख के देखना आप लोगों को।
अरोटा से जाएगा रीनल आर्टरी में, उसके बाद में एफरेंट एट्रियोल्स में, ग्लोमेरुलस में, फिर इफरेंट एट्रियोल्स में आएगा, उसके बाद में ट्यूबुलर कैपिलरीज में आएगा, then renal vein and the vena cava, right. Second number का जो पाथवे था वो है यहाँ पे यूरिन का फ्लो बताना है, तो वो है Bowman's capsule, renal tubule, ureter, urinary bladder and the urethra, ठीक है। ये जो पीछे पूरा आप लोगों को एक्सप्लेन किया था ना, वो पूरा डायग्राम आप लोगों को बताना है, तो आप लोग इसको बना के भी देख लें, पाथवे भी लिख के देख लें, इंपॉर्टेंट है। तो गाइज यहाँ पे हमने ये life process जो कि थोड़ा सा हार्ड चैप्टर पड़ता है, लेकिन कोई बात नहीं, एनसी, एमसीक्यू हम लोगों ने मतलब जो भी बीच बीच में इसमें बन रहे थे वो मैंने करवा दिए हैं। इसके बाद में हम लोग आवर इन्वायरमेंट का पढ़ेंगे, ठीक है। और इसके बाद में बीच बीच में हम निकालेंगे 50 क्वेश्चंस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आपके एग्जाम में पूछे जाएँगे, 100% उनकी पॉसिबिलिटी बनती है, ठीक है। और आप लोगों को कैसे पढ़ना है वो भी मैं एक वीडियो निकाल दूँगी कि कैसे आप लोगों को ये थोड़ा सा ध्यान में रहे चीज़ें, आप लोग उसको लास्ट टाइम पर रिविजन करें तब कैसे आप लोगों को करनी है, ठीक है। जानती हूँ टाइम आप लोगों के पास में बहुत कम है, बट कोई बात नहीं, हम अपना बेस्ट देंगे। चलिए कल मिलते हैं guys, till then bye bye, take care.